Hello friends welcome to my channel Rahul classes. आज हम लोग नागरिकता यानी Citizenship के बारे में बात करेंगे, जो भाग दो यानी पार्ट टू में आर्टिकल पाँच से लेकर ग्यारह तक इसकी चर्चा की गई है। तो पहले हम जानते हैं कि ये नागरिकता होती क्या है। तो कोई भी देश अपने मूल निवासियों को विशेष अधिकार देती है, उसे ही हम नागरिकता कहते हैं। जैसे अगर आप नागरिक हैं तो आपको वोटर आईडी कार्ड, आपको पहचान पत्र, आपको आधार कार्ड सब दिया जाता है। अगर आप भारत के हैं तो आपको ये सब दिया जाएगा। वैसे ही जो देश हैं उस देश में अपने अपने लोगों को कुछ कुछ आइडेंटिफिकेशन के लिए कुछ पहचान पत्र के रूप में दिया जाता है। तो हमारे भारत में जैसे आधार कार्ड दिया जाता है, तो कुछ हमारे पास मूल अधिकार दिए जाते हैं, बहुत सारी छूट भी दिए जाते हैं। जैसा कि आप देखेंगे कि अगर आप भारत के नागरिक हैं तो आप वोटिंग कर सकते हैं, किसी पद पे आप खड़ा हो सकते हैं, राष्ट्रपति के पद पे खड़े हो सकते हैं। तो मतलब आप भारत के नागरिक हैं तभी आप ये कर सकते हैं। अगर कोई अमेरिका वाला व्यक्ति आकर के बोले कि मैं राष्ट्रपति के पद पे खड़ा हो जाऊं तो उसे खड़ा नहीं किया जा सकता है, क्योंकि वो भारत का नागरिक नहीं होता है। तो भारत के नागरिक होने के नाते हमें वोटर आईडी कार्ड, पहचान पत्र ये सब दिया जाता है। तो पहले हम इसी की चर्चा करते हैं। तो भारत में एक हरी नागरिकता प्राप्त है। कैसी है? एक हरी, मतलब हम सिर्फ, हम लोग सिर्फ भारत के नागरिक हैं। हम बिहार के, अगर मान लीजिए हम बिहार के निवासी हैं या फिर कोई यूपी का निवासी है, कोई कोई मान लीजिए राजस्थान का निवासी है, तो वो राजस्थान का नागरिकता नहीं प्राप्त करेगा, वो सिर्फ भारत के ही नागरिक कहलाएंगे। जहाँ भी आप रहिए, 28 स्टेट में आप जहाँ भी रहते हैं, आप भारत के नागरिक ही कहलाते हैं। इसीलिए इन्हें भारत में एक हरी नागरिकता ही प्राप्त है। ये नागरिकता कहाँ से लाया गया? ब्रिटेन से लाया गया। कहाँ से लाया गया? ब्रिटेन से लाया गया। नागरिकता का वर्णन सबसे पहले अरस्तु ने किया था, ये आपको याद होना चाहिए। इसका नेक्स्ट करते हैं, आर्टिकल पढ़ते हैं, एक एक करके हम लोग आर्टिकल को देखते हैं। तो सबसे पहले है आर्टिकल फाइव यानी अनुच्छेद पाँच में क्या लिखा गया है, तो चलिए देखते हैं। बोला गया है संविधान के प्रारंभ में नागरिकता, यानी जब संविधान बनाया गया उस समय जो भी भारत में लोग थे उन सभी को नागरिकता दे दी गई। तो इसमें तीन कंडीशन था, आप तीनों में से कोई एक अगर फॉलो करता था तो उसे नागरिकता दे दी जाती थी। जैसा कि पहला बोला है उसका जन्म भारत में हो, अगर उसका जन्म भारत में है तो उसे नागरिकता दे दी जाएगी। इसके बाद बोला गया है उसके माता या पिता में से माता पिता का जन्म भारत में हो। अगर मान लीजिए कि कोई जब भारत देश आज़ाद हुआ उस समय कोई दूसरे देश में थे, दूसरे कंट्री में थे, तो फिर उनको कैसे नागरिकता दी जाएगी? तो माता या पिता जन्म भारत में होना चाहिए तभी उनको नागरिकता दी जाएगी। इसके बाद तीसरा कंडीशन था कि संविधान लागू, संविधान कब बनाया था? 26 जनवरी 1950 में संविधान को लागू किया गया था। तो संविधान लागू होने से पाँच साल पहले से भारत में रहता हो, मान लीजिए कि संविधान जब बना उससे पाँच साल पहले अगर कोई भारत में रह रहा हो तो उसे भी नागरिकता दे दी जाएगी। ठीक है, ये आर्टिकल फाइव में कहा गया है कि संविधान के प्रारंभ में नागरिकता, यानी भारत में जितने भी लोग जब संविधान बना और जितने भी लोग भारत में उपस्थित थे सभी को नागरिकता देगी, दे दी गई। लेकिन ये तीन कंडीशन में से कोई एक कंडीशन फॉलो करता हो तब नागरिकता दे दी जाएगी। ठीक है, जैसे कि एनी बेसेंट को मिला, एनी बेसेंट भारत की नहीं थी, आयरलैंड की थी, उन्हें भारत की नागरिकता दे दी गई थी।
इसके बाद आर्टिकल सिक्स की बात करते हैं और सेवन की। आर्टिकल सिक्स सेवन उस समय में फेमस था, अब ये फेमस नहीं है। पहले जब संविधान बना उस समय में ये ज़्यादा फेमस था। अब चलिए जानते हैं आर्टिकल सिक्स में क्या है। बोला गया है पाकिस्तान से भारत आए लोगों की नागरिकता। इसमें जो पाकिस्तान से भारत आए लोगों की नागरिकता की बात की गई है, मान लीजिए कि जब भारत देश आज़ाद हुआ उन्नीस सौ सैंतालीस में, तो इसमें देखिए पहला, इसमें भी दो कंडीशन था, एक कंडीशन और दूसरा ये कंडीशन। पहला कंडीशन में बोला गया था कि 19 जुलाई 1948 से पहले, अगर 19 जुलाई 1948 से पहले कोई भारत में आ जाता, पाकिस्तान, क्योंकि उन्नीस सौ सैंतालीस में देश आज़ाद हो गया था, बंटवारा हो गया था भारत और पाकिस्तान, तो उन्नीस, उन्नीस जुलाई 1948 से पहले अगर कोई भारत में आ जाए तो उन्हों, उन्हें बिना कुछ के अनुमति के उन्हें दे दी जाएगी, भारत की नागरिकता दे दी जाएगी। लेकिन इसमें क्या हुआ कि 19 जुलाई 1948 के बाद कोई व्यक्ति भारत में आना चाहता है, पाकिस्तान का कोई व्यक्ति भारत में आना चाहता है, कब? 19 जुलाई 1948 के बाद, तो उसे परमिट करना पड़ेगा, मतलब एक फॉर्म आता था, उस फॉर्म को पहले भरना पड़ेगा और उस फॉर्म को भरने के बाद छः मंथ बाद उसे नागरिकता दे दी जाएगी। छः मंथ बाद अगर 1948 से पहले यानी नौ उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ अड़तालीस से पहले अगर भारत में आ गया तब तो वैसे ही आप नागरिकता दीजिए, कोई मतलब नहीं है फॉर्म भरने का, कुछ नहीं करना है। लेकिन अगर कोई व्यक्ति 19 जुलाई 1948 के बाद आया है तो उसे एक परमिट फॉर्म अप्लाई करना पड़ता था, उसके बाद उसे छः महीने बाद उसे नागरिकता दे दी जाती थी। तो आर्टिकल सिक्स में कहा गया था, ये उस समय में फेमस था, अब ये फेमस नहीं है। चलिए देखते हैं आर्टिकल सेवन को। आर्टिकल सेवन में कहा गया है कि भारत से पाकिस्तान गए लोगों की नागरिकता, इसमें बोला यह गया है कि 1 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद पाकिस्तान गया हो किंतु वापस आ जाए तो छः मंथ का रजिस्ट्रेशन के बाद उन्हें नागरिकता दे दी जाएगी। देखिए इनमें कहा गया है कि हमारा भारत देश तो आज़ाद हुआ 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, लेकिन इसमें बोला गया है कि 1 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस यानी कुछ महीना पहले की बात की गई है कि भारत देश आज़ाद होने से पहले कुछ लोग, भारत के जो लोग थे वो पाकिस्तान चले गए, क्योंकि एक माहौल बन गया था कि ये दो पार्ट में टूटने वाला है, भारत और पाकिस्तान बंटने वाला है। तो कुछ भारत के लोग चले गए कि चलो वहीं पे हम लोग रहेंगे। लेकिन जब पाकिस्तान वालों ने अपना असली असली रंग दिखाया तो लोगों को लगा कि नहीं, भारत ही अच्छा था, भारत वापस चलना चाहिए। तो क्या आप भारत जो व्यक्ति आएंगे, जो भारत के पाकिस्तान में चले गए हैं और वो आएंगे तो आप नागरिकता नहीं देंगे? देंगे ना, जरूर देंगे। तो इसलिए इसमें कहा गया है कि आपको रजिस्ट्रेशन एक फॉर्म आता था, उस रजिस्ट्रेशन फॉर्म को भर दीजिए और छः महीने बाद आपको नागरिकता दे दी जाएगी। तो इसमें देखिए, ये उस समय में पाकिस्तान से भारत आए लोगों की नागरिकता और भारत से पाकिस्तान गए लोगों की नागरिकता उस समय में फेमस आर्टिकल थे, लेकिन अब ये फेमस नहीं है। आपने जाना फाइव सिक्स सेवन, आर्टिकल पाँच छः सात को आपने जान लिया। अब हम देखते हैं आर्टिकल eight nine ten and eleven को। तो चलिए देखते हैं। तो चलिए जानते हैं आर्टिकल एट यानी अनुच्छेद आठ की बात करते हैं। तो इसमें लिखा हुआ है भारत के बाहर रह रहा बच्चा भारत का नागरिक होगा यदि माता या पिता भारत के नागरिक हो। इसमें यह कहा गया है कि मान लीजिए कोई बच्चा भारत से बाहर पैदा हुआ है, ठीक है, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अमेरिका में जाके काम कर रहे हैं, तो उनसे जो बच्चे होंगे क्या वो भारत के नागरिक नहीं कहलाएंगे? क्या आप भारत की नागरिकता उन्हें नहीं देंगे? बिल्कुल देंगे। उनमें कंडीशन ये है कि उनके माता पिता भारतीय हों तभी आप उनको देंगे। नेक्स्ट आर्टिकल में कहा गया है नाइन में कि विदेशी नागरिकता लेने पर भारत की नागरिकता समाप्त कर दी जाएगी। अगर आप किसी दूसरे देश की नागरिकता ग्रहण कर लेते हैं तो आपकी नागरिकता खत्म कर दी जाएगी। ये आर्टिकल नाइन में कहा गया है। जैसे देखिए, अगर हम अमेरिका गए और अमेरिका हमें बहुत पसंद आया, हम वहाँ पे गए, रहने लगे, वहाँ की नागरिकता प्राप्त कर लिए, तो क्या हम वहाँ की जो नागरिकता प्राप्त कर लिए तो भारत की नागरिकता भी प्राप्त कर रहेंगे? मतलब भारत की नागरिकता बनी रहेगी? नहीं। आप अगर एक देश की नागरिकता प्राप्त कर लिए दूसरे देश की, तो भारत की नागरिकता क्या कर दी जाएगी? खत्म कर दी जाएगी। ये आर्टिकल नाइन में कहा गया है। आर्टिकल दस की बात करते हैं। आर्टिकल दस में कहा गया है भारतीयों की नागरिकता बनी रहेगी तब तक जब तक कि वह देश विरोधी काम न करे। जैसे मान लीजिए कोई व्यक्ति है जो भारत और चीन के साथ युद्ध हो रहा है और वो चाइना के फेवर में चला गया, चाइना जिंदाबाद चाइना जिंदाबाद बोल रहा है, तो भारत के साथ वो नहीं है, वो तो चाइना के साथ चला गया। तो इसके इस कंडीशन में अगर जब देश विरोधी काम करते हैं, जैसे कोई व्यक्ति है जो हर सीक्रेट बातें चाइना को जाकर बता रहा है, कहीं ना कहीं इंफॉर्मेशन दे रहा है, तो वो देश विरोधी काम कर रहा है, तो इस कंडीशन में आपकी नागरिकता को क्या कर दी जाएगी? खत्म कर दी जाएगी। इसके बाद ये कहीं ना कहीं सही है। जैसे मान लीजिए अभी बीजेपी की सरकार है, वो चाहेगी कि कांग्रेस सरकार ना बने, तो जितने भी कांग्रेस के नेता हैं सभी की नागरिकता खत्म कर दी जाएगी, सभी की नागरिकता खत्म कर देंगे वो, क्योंकि उनके पास पावर है, कुछ भी कर सकते हैं। लेकिन आर्टिकल टेन में कहा गया है वैसे आप खत्म नहीं कर सकते, कोई देश विरोधी काम करेगा तभी आप खत्म कर देंगे। ये हम स्पेशली बीजेपी की नहीं कर रहे हैं, जो मान लीजिए कांग्रेस की पार्टी में अगर कांग्रेस की सरकार अभी होती तो वो चाहती ऐसा कर दे, तो ये दिक्कत था, इसलिए आर्टिकल टेन का होना सही है। इसमें कहा गया है कि जब तक आप देश विरोधी काम नहीं करते हैं तब तक आपकी नागरिकता खत्म नहीं की जाएगी। इसके बाद आर्टिकल इलेवन में कहा गया है कि नागरिकता संबंधी कानून संसद बनाएगी। कौन बनाएगी? संसद बनाएगी। तो जैसे आधार कार्ड जो रूल बनाई है, कौन बनाई? संसद बनाई है। और इसका जो वितरण यानी पूरे जगह फैलाना है वो गृह मंत्रालय, गृह जो मंत्री हैं उनका होता है कि वो हर जगह उसको क्या करेंगे, हर जगह लोगों तक पहुंचा देंगे। जैसे आधार कार्ड हर लोगों के पास पहुंच गया, तो सांसद तो कानून बनाई, लेकिन पूरा जो पहुंचाया कौन? गृह मंत्री का ये काम होता है। तो आर्टिकल 11 आपने यहाँ पे समझ लिया कि क्या है नहीं है। अब हम चाहते हैं, अब हम आगे चलते हैं, उसमें हम जानते हैं कि भारत की नागरिकता पांच विधियों से आप प्राप्त कर सकते हैं। तो कौन-कौन सी विधि है उसको हम लोग जानते हैं। तो, तो चलिए हम लोग आगे देखते हैं। जैसा कि इसमें लिखा हुआ है, नागरिकता अधिनियम 1955 के तहत पांच प्रकार की नागरिकता प्राप्त करने की विधि बताई गई है। इसमें पहला विधि है कि जन्म के आधार पर, अगर आप तो भारत में जन्म लिए हैं, इसमें क्या गया था उस समय में 1955 में जब बनाया गया था तो बोला गया था जन्म के आधार पर किसी को भी नागरिकता दे दी जाएगी। कहने का मतलब यह है कि जो भी भारत में जन्म लिया उसको भी नागरिकता दे दी जाएगी। तो इसका बड़ा मिसयूज होने लगा। जैसे मान लीजिए कोई लंदन की महिला प्रेग्नेंट यहाँ पे आई भारत में ताजमहल देखने, ताजमहल देखते देखते वो गर्भवती जो थी वो उनका बच्चा हुआ, लड़का हुआ, तो उस लड़के को भी आप नागरिकता देना पड़ेगा, क्योंकि आपने लिख दिया है कि जन्म के आधार पर किसी को भी आप नागरिकता दे देंगे, किसी को भी, तो ये बड़ा मिसयूज होने लगा, पाकिस्तान वाला खासकर मिसयूज करने लगा था। तो इसके बाद इसे हटा दिया गया, सुधार किया गया। क्या किया गया? सुधार। इसमें सुधार किया गया 1986 में और कहा गया कि नागरिकता तो दी जाएगी जन्म के आधार पर, लेकिन उनके माता या पिता में से कोई एक भारत के नागरिक होना चाहिए। ठीक है, भारत का नागरिक है अगर उनमें माता या पिता तो दे दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये सुधार किया गया, क्योंकि कोई भी चीज़ हंड्रेड परसेंट सही नहीं होता है। जब ये बनाया गया था तो उस समय में ये इतना सोचा नहीं गया था, बाद में देखा कि अरे इसका बड़ा मिसयूज हो रहा है, तो फिर इसे सुधार दिया गया। इसके बाद दूसरा कहा गया वंश के आधार पर, यानी दूसरा आप नागरिकता प्राप्त कर सकते हैं वंश के आधार पर। जैसे हम लोग वंश के आधार पर ही हैं, मेरे पिताजी को नागरिकता कैसे मिली? मेरे दादाजी के कारण। मेरे दादाजी क्या थे? भारत के निवासी थे। तो एक वंशज चला आ रहा है मेरे दादाजी को उनके पिताजी से, तो एक वंशज चला आ रहा है, तो इसके अकॉर्डिंग नहीं मिला था। तो वंश के आधार पर इसमें ये प्रॉब्लम हुआ कि इसमें बोला गया था कि अगर भारत, उसे भारत का नागरिक दिया जाएगा उस बच्चे को जिनके पिता भारतीय हो, तो बड़ा बवाल हुआ। महिलाएं सब बोली कि क्या हम बच्चे को नहीं पाले हैं, हम नौ महीना तक पेट में रखे, क्या मेरा बच्चा नहीं है? तो बड़ा मुश्किल हुआ। तो फिर इसमें संशोधन किया गया, सुधार किया गया और कहा गया उन्नीस सौ बिरानवे में इसका सुधार किया गया और कहा गया कि माता या पिता में से कोई भा-, भारत का नागरिक होगा उसे भारत का नागरिक दे दी, दे दी जाएगी। तो इसमें वंश के आधार पर पहले पिता को ही रखा गया था, लेकिन फिर बाद में चेंज करके उन्नीस सौ बिरानवे में माता या पिता कर दिया गया। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट है थर्ड नंबर, पंजीकरण यानी बाय रजिस्ट्रेशन। आप बाय रजिस्ट्रेशन भी कर सकते हैं, आप नागरिकता ले सकते हैं सात वर्ष बाद, यानी आपने रजिस्ट्रेशन किया तो सात वर्ष बाद आप भारत में पहले रहिए, सात वर्ष तक भारत में रहिए, उसके बाद फॉर्म आता है रजिस्ट्रेशन का, उसको भर दीजिए, उसके बाद उन्हें नागरिकता दे दी जाएगी। लेकिन ये फिक्स नहीं है, ये संसद पे डिपेंड करती है कि आपको नागरिकता देगी या नहीं देगी। इसमें क्या है, कोई मान लीजिए कोई पाकिस्तानी आतंकवादी आया, यहाँ पे रहना शुरू कर दिया और वो देखा कि किस गली से भागना सही है, क्या हर सात साल तक वही काम किया, फिर नागरिकता लेके बम ब्लास्ट कर दिया, बड़ा मुश्किल हो जाएगा। इसलिए यहाँ पे सात वर्ष बाद आपको नागरिकता डिपेंड करता है संसद आपको देती है या नहीं देती है, आपका पुराना रिकॉर्ड पहले चेक करेगी तब आपको देगी। ठीक है, आप बाय रजिस्ट्रेशन भी ले सकते हैं। चौथा में कहा गया है देसीकरण। क्या कहा गया है? देसीकरण यानी नेचुरलाइजेशन। देसीकरण में क्या कहा गया है कि कला विज्ञान के क्षेत्र में आप बहुत अच्छे हैं, कला और विज्ञान के क्षेत्र में क्या है, बहुत अच्छे हैं, और भारतीय भाषा की आपको जानकारी है। जैसे कि संविधान में बाईस भाषा की, बाईस भाषा दिया गया है, काश्मीरी, सिंधी, पंजाबी, हिंदी, बंगाली, असामी, उड़िया, गुजराती, मराठी, कन्नड़, तेलुगु, तमिल, मलयालम, उर्दू, संस्कृत, नेपाली, मणिपुरी, कोंकणी, बोडो, डोगरी, मैथिली, संथाली। ये टोटल बाईस भाषा में से किसी एक भाषा की आप जानकार हैं, किसी एक भाषा के आप जानकार हैं और दस साल तक आप भारत में रह चुके हैं, तो आपको देसीकरण के द्वारा आपको नागरिकता दे दी जाएगी। क्योंकि आप किसी भी चीज़ को समझने के लिए दस साल तो आपको जरूरी है। दस साल तक आप देखेंगे कैसा माहौल है, क्या है, आपको भाषा सीखने में लगेगी। तो आप बाईस भाषा में से कोई एक भाषा आपने सीख लिया, आपको नागरिकता दे दी जाएगी। दस साल तक आप भारत में सिर्फ रहना पड़ेगा आपको। इसके बाद है अर्जित भूमि, लास्ट, ये तो कोई ज़्यादा खास नहीं है। अर्जित भूमि मतलब आप जिस भूमि को अर्जित कर लिए, जैसे याद होगा सिक्किम हमारा देश राज्य नहीं था, वो एक अलग देश था। वो 16 मई 1975 में, 16 मई 1975 में इसे भारत में शामिल कर लिया गया। 1974 में सह राज्य का उसे दर्जा मिला था और 1975 में वो पूरी तरह से राज्य हमारा बन गया। तो जितने भी लोग थे वो सभी भारत के नागरिक हो गए। जैसे मान लीजिए अभी पाकिस्तान है, उसको मिला लेंगे हम लोग तो पूरा पाकिस्तान वाला लोग भारत कहलाएंगे, भारतीय हो जाएंगे। तो अर्जित भूमि से आप नागरिकता प्राप्त कर सकते हैं। तो ये पांच कंडीशन आपने देखा कैसे कैसे आप नागरिकता प्राप्त कर सकते हैं। तो I hope आपको इस समय में आ गया होगा। ये जो वीडियो है आप कुछ कुछ बच्चे को शेयर जरूर करें ताकि उसको भी ये सब नॉलेज प्राप्त हो। तो मिलते हैं फिर बहुत जल्द ही एक नए क्लास के साथ। तब तक के लिए good night, take care and bye, thank you.